हेलो गाइस, हम बात करने वाले हैं APL APOLLO TUBES के बारे में। इस कंपनी का क्वार्टर टू एफ वाई ट्वेंटी थ्री का रिजल्ट आ चुका है सामने। तो कैसा रहा इस कंपनी का रिजल्ट और क्या इस कंपनी ने डिविडेंड दिया है कि नहीं, इसी के बारे में डिस्कशन करेंगे। तो वीडियो को ज़रूर से एंड तक देखते रहना। APL APOLLO TUBES की बात करें तो इस कंपनी का रिजल्ट आप लोगों के सामने प्रेजेंटेड है। सारी अमाउंट्स करोड़ में बताई गई है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर रिजल्ट्स को कंपेयर करेंगे, ये इस क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले क्वार्टर का रिजल्ट, ये पिछले साल सेम क्वार्टर का रिजल्ट देखने को मिलता है। कंपनी के यहाँ पर से इनकम की बात करें तो revenue from operation and other income को मिलाकर कंपनी का टोटल इनकम इस क्वार्टर के अंदर three thousand nine hundred eighty point eighty one crore rupees का देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी की इनकम में एक अच्छी बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। बाकी इस कंपनी के एक्सपेंस की बात करें तो कॉस्ट ऑफ रॉ मटेरियल के अंदर कंपनी का ज़्यादातर एक्सपेंस जाता है। बाकी कंपनी के टोटल एक्सपेंस की बात करें तो three thousand seven hundred seventy eight point five five crore rupees का कंपनी का नेट इनकम, अ, एक्सपेंस देखने को मिलता है। जैसे कंपनी की इनकम बढ़ी है वैसे कंपनी के एक्सपेंस भी बढ़ते हुए नजर आ जाता है। बाकी इस कंपनी के नेट प्रॉफिट की बात करें, टैक्स एंड एक्सपेंशल आइटम काटने के बाद कंपनी के पास five, अ, one hundred fifty point one nine crore rupees का कंपनी का नेट प्रॉफिट देखने को मिलता है। क्वार्टर एंड क्वार्टर बेस के ऊपर और पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले कंपनी के नेट प्रॉफिट में एक अच्छी बढ़ोतरी होती हुई नजर आ जाती है। कंपनी के अर्निंग पर शेयर की बात करें, ईपीएस भी यहाँ पर से continuous quarter and quarter base के ऊपर बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। पिछले साल सेम क्वार्टर के मुकाबले भी ईपीएस एक अच्छी तेजी देखने को मिल जाती है। अभी यहाँ पर बात कर लेते हैं कंपनी के शेयर में करना ची-, क्या चाहिए। देखो, आने वाले समय में जिस प्रकार से रिजल्ट आए हैं बहुत ज़्यादा अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है। आज के दिन कंपनी का शेयर गिरा तो ज़रूर, पर लोअर लेवल से अच्छी रिकवरी देखने को मिली। जो आप लोग इस कंपनी के शेयर में खरीदारी करना चाहते हो तो तीन सपोर्ट लेवल दिखा रहा हूँ। नाइन हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ का लेवल, एट हंड्रेड सेवनटीन रुपीज़ का लेवल, आ, seven hundred forty five rupees का लेवल। ये सभी लेवल्स पर इस कंपनी के शेयर में बिकवाली करके चल सकते हो। आज के दिन आप लोग साफ साफ देख सकते हो हैवी वॉल्यूम के साथ कंपनी के शेयर में बिकवाली आई थी। इससे डरने की ज़रूरत नहीं है, पर एक चीज़ ज़रूर से याद रखना, बड़ा कोई प्लेयर इस कंपनी के अंदर प्रॉफिट बुक करता हुआ देखने को मिला। ठीक है, तो ये था यहाँ पर से इस कंपनी को लेकर मेरा ओपिनियन खरीदारी करने का। बाकी मैं यहाँ पर से प्री-, पर्सनली प्रीफर करूँगा कि company high risk high return वाली है, तो यहाँ पर से इस कंपनी के अंदर सेवन हंड्रेड फोर्टी फाइव रुपीज़ पर खरीदारी करने की ट्राई करूँ। उसी के साथ साथ ग्यारह सौ रुपये के ऊपर बिकवाली करके चल सकते हो और ग्यारह सौ पचास रुपये का लेवल है, दोनों ही लेवल्स के ऊपर कंपनी के शेयर में बिकवाली करके चल सकते हो शॉर्ट टर्म पर्पज़ के लिए खरीदा था तो। ठीक है, तो बस आज के लिए इतना ही। गुड बाय लव, गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय। वीडियो पसंद आए तो लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना।